हे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पोको के एक बजट स्मार्टफोन के बारे में जिसका नाम होगा पोको M3 दोस्तों ये स्मार्टफोन 21 जनवरी को लॉंच किया जाएगा जिसे पोको ले टेग लाइन दी है बजट किलर के नाम से आज हम लोग जानेगे कि क्या ये बजट किलर आपके लिए बैस्ट होगा या नहीं और जो पोको M3 होगा इस स्मार्टफोन कब तक लॉंच किया जाएगा क्योंकि 21 जनवरी को ये स्मार्टफोन इंडोनेसिया की मार्केट में लॉंच होगा और डेफिलिटली कुछ दिनों बात ये स्मार्टफोन आपको इंडिया की टेक मार्केट में भी देखने को मिलने वाल है तो गैस अगर आप भी पोको M3 की स्पिस्केशन प्राइज और लॉंच डेट जानने के बारे में एकसाइटेड हो तो बिने स्क्रिप की वीडियो गलास तक जरूर देखे चैनल पन नहीं हो तो चैनलों को सब्क्राइब करके साइड में बैल एकन को जरूर दबा ले लेटेस टेकलोजी अपडेट पाने के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल को और इंस्टरगाम हैंडल को भी फोलो कर सकते हो सुरुआत करता है मुबाइल फोन पर मिलने वाले डिजैन से मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपके बार पोको की तरफ से हटकर डिजैन मिलते हैं जैसे कि आप देख सकते हूँ कैमरे का जो काट आउट हो काफी अच्छा है एक जो बलेक लाइन जा रहे हो काफी अच्छी लगती है और फिस साइड में आपको पोको की ब्रांडिंग मिलती है हालंकि यहाँ पर आपको पॉली कार्बिनेट का बैक ही दिया गया है यहाँ पर साइड माउंट और फिजिकल फिंगर फिन स्कैनर मिलेगा तो नोड़ाट यह स्मार्ट फॉन बजट के साब से डिस्पले के मामले में काफी अच्छा मॉबाइल फॉन रहने वाला है बात करें मॉबाइल फॉन के प्रोसेसिंग पाउर की तो यहाँ पर यूज़ किया गया है कोलकॉम स्नैप ड्राइगन 662 के SOC जिससे आप बजट के साब से काफी अच्छे परफॉमेंस ले सकते हो और गर जबी स्मार्ट फॉन इंडिया के मार्कीट में लॉंच होगा मुझे ऐसा लगता है यह स्मार्ट फॉन आपको 6GB रेम के साथ देखने को मिल जाए गया निकी बेस वरियंट में 6GB रेम देखने को मिल सकती है जैसे आपको POCO M2 पर देखने को मिलती थी और SD कार्ट के एक स्लोट वी मिलेगा अगर आप बजट के अंदर मुबाइल फॉन पर गेमिंग परफॉमेंस लेना चाते हो फ्रंट फेसिंग कैमरे भी दिया गया है और पर देखा जाए तो POCO M3 पर आपको काफी अच्छे कैमरे मिलते है काफी अच्छे फोटोगराफ ही आप मुबाइल फोन से कर सकते हो और दोस्तों अगर हम बात करें मुबाइल फोन पर मिलने वाले पावर बैकप की तो यहाँ पर 6000 mAh की एक मैसी बैटरी मिलेगी 18W की फास्ट चार्जिंग और टाइप सी पोर्ट भी दिया गया है यहाँ पर आपको डेटरी से दो दिन का बैटरी बैकप बड़ी आसानी से देने वाले है यहाँ पर आपको IR बलस्टर, साइड मौन्टूड, फिजिकल फिंगर पिन, स्कैर, फेस, अनलोक का सपोर्ट मिलेगा डेडिकेटड माइक्र स्डी कार्ड के सलोट भी दिया जाएगा और गैस यहाँ पर आपको काफी अच्छे स्पीकर आउटपूट देखने को मिलने वाला है तो गैस अब बात करते हैं कि जो पोको M3 होगा, यह इंडिया की मार्केटव कब लौँच होगा और किस किमत में लौँच के जाएगा सबसे पहले तक में आपको बता दूँ कि यह स्मार्टपून 21 जनवरी को इंडिया की मार्केट में अफिसली लौँच होगा जिसे पोको ने टैग लाइन दिया है कि एक बजट किलर रहने वाल है आपने अब तक सुना होगा कि तो फ्लैक्सिप किलर ही होते थे बट गाइज आप पोको की साइड से बजट किलर को भी लौँच किया जाएगा और यह स्मार्टपून इंडिया की B.I.S. साइड को उपर भी लिस्ट होकर आया था करी सारी सर्टिफिकेशन साइड पर लिस्ट होया था तो इससे हम यह पता चलता है कि इंडीया की मार्किट में आप लोगों को बहुत ही जल्दी देखने को मिल जाएगा कापी अच्छी specs के साथ लौँच होगा और aggressive price के साथ लौँच होगा इंडे की मार्किट में ये करीब 10,000 के आसपस आपको देखने को मिलने वाले है हो सकते हैं ये स्मार्टफोन आपको फरेवरी के फर्स्ट वीक में इंडे की टेक मार्किट के अंदर देखने को मिल जाए अगर मुबाइल फोन के रिगार्डिंग कुछ भी इंप्रमेशन सामने आती है तो अपने टेलिग्राम चैनल पर यूटूब चैनल के माददम से आपको बता दूँगा तो चले गैस अगली वीडियों फिर मुलाकात होगी तक तक के लिए टाटा बाई बाई टेक केर